रामनवमी क्यों मनाया जाता है? शास्त्रों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री विष्णु के साथ में अवतार भगवान श्री राम जी के जन्म के उपलक्ष्य में त्रेता युग के समय से ही इस रामनवमी के त्योहार को आयोजित किया जाता है। भगवान श्री राम का जन्म रावण के अत्याचारों और उसकी बुराई के नाम को खत्म करने के कारण हुआ था। बुराई का नाश करने और पृथ्वी से दानवों को खत्म करने के लिए एक नया धर्म की स्थापना की गई थी। ऐसा कहा जाता है कि भगवान राम के जन्मोत्सव के रूप में रामनवमी का त्योहार मनाया जाता है और इस त्योहार का आयोजन इस नए धर्म की स्थापना के समय से ही किया जा रहा है। शास्त्रों के द्वारा यह भी माना जाता है कि भगवान श्री राम रावण के महल लंका पर विजय प्राप्त करने के पश्चात मां दुर्गा की उपासना की थी, जिसके कारण चैत्र मास की नवरात्रि के समापन होने के ठीक बाद ही राम नवमी का पर्व शुरू हो जाता है। रामनवमी का इतिहास क्या है? यदि हम पौराणिक कथाओं की माने तो भगवान श्री राम जी का जन्म अयोध्या में राजमहल में हुआ था। भगवान श्री राम के पिताजी का नाम महाराजा दशरथ था। राजा दशरथ के तीन पत्नियां थीं। महाराजा दशरथ के किसी भी पत्नी को किसी भी संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी, जिसके कारण महाराज बहुत ही दुखी और परेशान रहते थे। अपनी ऐसी समस्या को लेकर के महाराज दशरथ महर्षि वशिष्ठ के पास पहुंचे। महर्षि वशिष्ठ के पास जाकर के उन्होंने महर्षि वशिष्ठ को अपना संपूर्ण दुख बताया। इसके पश्चात महर्षि वशिष्ठ ने यज्ञ करने के लिए कहा। महाराजा दशरथ ने ठीक वैसा ही किया। ऐसा कहा जाता है कि यज्ञ समाप्त होने के पश्चात महर्षि ने उन्हें खीर प्रदान की और महर्षि वशिष्ठ ने कहा कि आप अपनी तीनों रानियों को इस खीर को खिला दीजिएगा। महाराजा दशरथ ने अपनी पत्नियों को यह खीर खिलाई और देखते ही देखते नौ महीने बाद महाराजा दशरथ की सबसे बड़ी पत्नी कौशल्या को एक बहुत ही तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति हुई। महाराजा दशरथ का यह पुत्र कोई और नहीं बल्कि भगवान श्री राम ही थे। उसके बाद रानी कैकेयी ने भरत को जन्म दिया। भरत अपने भाई श्री राम के प्रति बहुत ही संवेदनशील थे और अपने भाई से बहुत ही प्रेम करते थे। राजा दशरथ की सबसे छोटी पत्नी रानी सुमित्रा को दो जुड़वा बच्चे ने जन्म लिया था। उनके एक पुत्र का नाम लक्ष्मण और दूसरे पुत्र का नाम शत्रुघ्न था। लक्ष्मण के विषय में कौन नहीं जानता, भगवान श्री राम के सबसे प्रिय भाई लक्ष्मण ही थे। ऐसा कहा जाता है कि जिस दिन भगवान श्री राम का जन्म हुआ था, उसी दिन को लोग रामनवमी के उपलक्ष्य में मनाते हैं।
भगवान श्री राम का जन्म पृथ्वी पर दानवों का नाश करने के लिए हुआ था और इसके साथ साथ भगवान श्री राम जी का जन्म पृथ्वी पर धर्म की स्थापना करने के लिए भी हुआ था। भगवान श्री राम भगवान श्री हरि विष्णु के सातवें अवतार थे। शास्त्रों के अनुसार भगवान राम ने विष्णु के साथ अवतार के रूप में राजा दशरथ के घर जन्म लिया था। भगवान श्री राम को राजा दशरथ और महारानी कैकेयी, कौशल्या और सुमित्रा तीनों ही बहुत प्रेम करते थे, परंतु किसी कारणवश इनकी माता कैकेयी ने इन्हें वनवास दे दिया था। भगवान श्री राम का जन्म त्रेता युग में कौशल्या माता के कोख से मृत्यु लोक में हुआ था। मृत्यु लोक वही है जिसे हम पृथ्वी कहते हैं। इस पृथ्वी को मृत्यु लोक कहने का यह तात्पर्य है कि इस पृथ्वी पर जो कोई भी जन्म लेता है उसकी मृत्यु निश्चित होती है। रामचंद्र का जन्म दुष्टों का संहार करके पुनर्धर्म स्थापना करना था। भगवान श्री रामचंद्र जी ने चैत्र मास की नवमी के दिन पुनर्वसु नक्षत्र में कर्क लग्न के समय जन्म लिया था। भगवान श्री रामचंद्र जी ने लंका पर विजय हासिल की थी और दानवों का वध कर दिया था। आपको बता दें कि भगवान श्री राम जी को पुरुषोत्तम के नाम से भी जाना जाता है। भगवान श्री राम जी को पुरुषोत्तम इसीलिए कहा जाता है क्योंकि भगवान श्री राम जी पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति थे। इसके साथ साथ भगवान श्री रामचंद्र जी को आदर्श पुरुष के रूप में भी जाना जाता है और भगवान श्री राम के द्वारा बहुत से लोगों को सद्मार्ग का दर्शन भी कराया गया था। अगर आप श्री राम जी को भक्ति करते हो जरूर कमेंट्स कीजिए। धन्यवाद।